नमस्कार, स्वागत आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा। आज एक बहुत अहम मुद्दे पर हम बातचीत कर रहे हैं और मुद्दा है कश्मीर। कश्मीर एक ऐसा राज्य, एक ऐसा शब्द जो कि लगातार सुर्खियों में होता है, जो कि लगातार चर्चा में होता है। लेकिन आज बात देश भर के गुस्से की है, आज बात देश की नाराजगी की है जो सरकार के प्रति है। दरअसल कल जिस तरीके से एक जवान का अपहरण होता है और उसके बाद शाम तक उसकी लाश मिलती है, आतंकियों के हौसले बुलंद हैं। भारत अपनी आतंकी कार्रवाई को पूरा खत्म करने के लिए अपना जो ऑपरेशन है उसे रमज़ान की वजह से रोक रहा है, रमज़ान की वजह से उसे रोका गया है। लेकिन आप देखिए कि आतंकियों का कोई मजहब नहीं होता। रमज़ान में ईद के एक दिन पहले अगर किसी के घर का बच्चा चला जाए तो आप अंदाज़ा लगाइए कि उस माँ पर क्या गुजर रही होगी। ऐसा ही कुछ हुआ। भारतीय सेना के जवान का सुबह नौ बजे के आसपास अपहरण हुआ, औरंगजेब, और शाम को गोलियों से छल्ली शरीर मिला। उस मां पर क्या बीती होगी जिसका जवान बेटा छुट्टी मनाने के लिए घर आ रहा था, जो ईद के लिए घर आ रहा था, लेकिन आई तो उसकी लाश। ये मामला ठंडा नहीं हुआ था और दूसरा बड़ा मामला सामने आ गया। राइजिंग कश्मीर के पत्रकार, संपादक और कश्मीर की आवाज उठाने वाले बुखारी, उनकी हत्या कर दी गई। तब हत्या हुई जब वो इफ्तार पार्टी के लिए निकल रहे थे, इफ्तार के लिए शाम को जा रहे थे। रमजान का महीना है और जिस तरीके से इस तरीके की घटनाएं सामने आ रही हैं, निश्चित ही ये बात तो तय होती है कि आतंकियों का कोई मजहब नहीं होता। ये बात हो गई उन दो घटनाओं की। अब जरा बात करते हैं सरकार की। महबूबा मुफ्ती, जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री, घटना की कड़ी निंदा करती नजर आई। गृह मंत्री राजनाथ सिंह घटना की कड़ी निंदा करते नजर आए। राहुल गांधी विपक्ष के बड़ा चेहरा कह सकते हैं या यूं कहें कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष, कड़ी निंदा करते नजर आए। आखिर आज देश बहुत अहम सवाल कर रहा है कि कड़ी निंदा कब तक, कब आतंकियों के चंगुल से हम कश्मीर को छुड़ा पाएंगे, कब हम अपने जवानों की बलि यूं ही कड़ी निंदा के नाम पर करते रहेंगे, कब हमें आतंकियों से छुटकारा मिलेगा और कब कश्मीर वाकई में स्वर्ग बनेगा। ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो बहुत जायज़ हैं और लगातार होती घटनाओं के बाद अब बहुत प्रासंगिक भी हो गए हैं। देश गुस्से में है और ये जानना चाहता है कि आखिर सरकार कब और कैसे इन आतंकियों के चंगुल से उन आम लोगों को छुड़ा पाएगी, उन जवानों को छुड़ा पाएगी या उन लोगों को बचा पाएगी जो कि अपनी आवाज बुलंद करते हैं। सवाल केंद्र सरकार से है कि आखिर कड़ी निंदा कब तक।